हेलो किसान साथियों इंडियन टेक्निकल फार्मिंग चैनल में आज एक बार फिर से आपका स्वागत है जहां पर बात होती है केवल और केवल किसान की मेरा नाम दल्बीर है और मेरे इस यूटूब चैनल में आपका स्वागत है मेरे इस यूटूब चैनल का नाम इंडियन टेक्निकल फार्मिंग है और आज में खित्ती से जुड़ी एक नई व्यूडियो लेकर आया हूँ और इस व्यूडियो में आज मैं आपको सर्सों की वेग्ञानि खिति के बारे में सर्सों की वुआई से लेकर कटाई तक एटू जट जानकारी पूरी इस व्यूडियो में मिलने वाली है इस वीडियो को अंतक जुरूर देखे ताकि आपको खित्ती से जुड़ी सभी जानकारी पराप्त हो, अगर आप चैनल पर नए हो तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक, शेयर, कमेंट वा चैनल को सब्सक्राइब जुरूर करे ताकि अन्ने खिसनों को खित्ती स यंश करे है जासमेगा, सबसे पहले अपने खित की मिट्टी की जास्क्राइब से ये। अमयाफथा चल जाता जाता कि इसका प्यहान कितना है, अगर शाद से शाथ की बीच है इसमें सभी फसले उगाई जा सकती है, यगर गैहं नमक की मातरा जीरी adopted in paris ने के जो सथ़तित तो इसमें प्रकारगी फसल हुगाई जाथ hosts अगर इसमें नमक की महतरा 0.8 छे अरीक और 1.6 छे कम है तो इसमें किवल्द दल वाली पानी के जांच अगर इसमें नमक की मातरा 2.5 से अधिक है तो यह सभी फसलों के लिए आनिकारेगा है पानी के जांच अगर आप सरसों की विजाई के लिए नहरी पानी का इस्तिमाल करते हैं तो यह सभी प्रकार की फसलों के लिए अच्छा है और इसमें वीज गंकुर्ण पानी के लिए पानी के जांच करवा ले अगर पानी का पीपिम ज़्यादा हो शकता है अगर पानी का पीपिम ज़्यादा हो जाता है तो इसमें बीज का अंकुर्ण तो इसमें बीज का अंकुर्ण अलग बख सो परफिसत तक हो जाता है और यह सभी प्रकार की फसलों के लिए अच्छा है इसलिए हमें पानी के जांच करवानी चाहिए भूमी सरसो के खिती सभी परकार की मिट्टे में के जा सकती है दो मट मिट्टे इसके लिए सब सुरोत तो मानेगी है इसमें इसकी पैदावार सबसे अधिक होती है जलवाईयू सरसो के खिती के लिए जलवाईयू 15 से 25 डिगरता मान सुरोत तो माना गया है इसमें इसकी फ फसल सबसे जादा हती है फसल चकर फसल चकर के अपनाने किसान भायों इंडियन टेक्निकल फार्मिंग चैनल में एक बार फिर से आपका स्वागत है जहां पर हम बात करेंगे सरसो की विगयानी खित्ति के बारे में सरसो की बुआई से लिए अगर कटाई तक एटो जड़ जा लाना है कौन सा केट नासक उपयोग में लाना है खरपतवार नासक दवा कौन सी उपयोग में लानी है सरसो के अंदर कितनी से चाहिए करने चीए जिससे कि हमें एक बंपर उत्पादर मिल सके या अच्छा उत्पादर मिल सके सब कुछ एटो जड़ जानकारी इस वीडियो को अंत तक जुरू देखे तभी आपको एक अच्छी जानकरी ले पाएंगे जदी अभी तक आपनी इंडिन टेक्निकल फार्मिंग चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आपसे निवेजन है कि चैनल को सब्सक्राइब जुरू कर ले ताकि आने वाले वीडियो की नोटि सब्सक्राइब जाता है बात कर लेते हैं मिट्टे की कौन सी मिट्टी में सर्शो की खेति की जाती है तो सर्शो की खेति के लिए उप्यूकत मिट्टी दोमट मिट्टी मानने जाती है दोमट मिट्टी में आप सर्शो की वाई करेंगे तो यह सर्शो के लिए सबसे तो यह सर्षों की बॉआई के लिए सई ओस्टिक समय है यह दि आप इसकी देरी से बॉआई करते हो आप इसकी 10 नौंबर तक बॉआई कर सकते हो देरी से बॉआई करने पर इसका उत्पादन पर परभाव पड़ता है इसे केट वा रोगों का परबंदन हो जाता है इसमें ब अवराईटी और बीच वौह मिट्टी वश्यमय पर निरभर करता है यह दि आप रेते लेंजित जमिन के अंदर लेट वॉआई करते हैं तो जमिन के अंदर नमी कम है तो आप बीच की मात आड़ से दो किलो तक ले सकते हो औजली सर्षों की विजाई करते हो तो आप डेट के जी बीज तक इसकी वुआए कर सकते हो किसान भाई हमेशा ध्यान रखे कि हमेशार सोगे ऐसी आईबराड किसम का चैन करना है जो कि अपने चेत्रवे एरिया के साफ से ज़ादा उत्पातन देती हो आईबराड किसम अच्छी तर्के से पक कर त्यार हो जाती है इसमें रोग लगने की समस्या बहुत कम देखने को मिलती है कभी भी देशी किसम का चैन ना करें तिकम देखने को मिलती है इसलिए खेत में फसल चकर अपनाना बहुत जुरूरी है खेत की त्यारी बात कर लेते खेत की त्यारी की किस त्यारी की किस त्यारी अच्छी त्यारी कर सकते हैं सबसे पहले खेत में आठ से दस ट्रोली गोबर की खाद सड़ी हुई खेत में डाल दे फिर आप गोबर की खाद को खेत में एक समानू रूप से भिखेर दे फिर आप एक दो बार अच्छी तरिक्की से खेत की दो बार जुताई कर दे जिससे की गोपर की कात्मिटी में अच्छी तरिक्की से मिल जाए बीज उपचार यदि आपके सानवाइब बीज का उपचार नहीं करोगे तो उसमें फंगस वयक्योडो का अटैक देखने को मिल जाएगा तो आप बीज का उपचार अवस्या करें यहाँ पर बात करते हैं बीज के उपचार गी तो यहाँ पर आपको कारबोन डी जिम 12% और मैंको जिम 63% इसकी मातरा डाइगराम परती किलोगराम के हिसाफ से आप बीज का उपचार करें उपचार करने के बाद आप इसको पेट क चाहूं में सुकाई सुकाने के बाद बीज बिलकुल त्यार हो जाता है अब आप इसकी बुआई कर सकते हो खाद अगर आप रसाने खाद का इस्तेमाल करते हो तो सरसो की वगाई के अंदर कौन कौन से खाद डालने चीए आप इस में एक अंकट के लिए लेना है एनपे के 12, 36, 50 के जी, पुटास 20, 25 के जी, सलफ पर दानेदार 5, 10 के जी को अच्छी तरह किसे मिला ले अगर आप डिएपी का इस्तेमाल करते हैं तो एक अंकट के लिए 50 के जी डिपी, पुटास 20, 25 के जी, सलफ पर 4, 8 के जी को अच्छी तरह किसे मिला ले अगर आप सिंगल सुपर फास्पेट का यूज करते हैं तो 100 kg सिंगल सुपर फास्पेट पोटास 20-25 kg और सलफर 5-10 kg को अच्छी तरिक्के से मिला ले यहाँ पर सलफर आपको दानेदार सलफर ही लेना है जिसका अच्छा रजल्ट देखने को मिलता है आप खाद वे बीज की वाई मशीन के साथा से एक साथ कर सकते हो बिजाई के समय लाइन से लाइन की दूरी 30-35 cm पोद्दे से पोद्दे की दूरी 5-10 cm और बीज की गराई 3-4 cm ही रखे बीजाई के समय बीज गिल्ली मिट्टी में ही डलना चाहिए जिससे की बीज गांकूर्ण सोपतिसर्थ तक हो जाई सरसो की बीजाई के तूर्ण बाद पैंडा मेली 33% इसी की 600-700 अमल मातरा गोड़ेट से 200 लेटर साफ लेटर पानी में अच्छी तरिके से मिलाकर इसका खेत में सपरे कर दे सपरे करते समय खेत में नमे की मातरा होना बहुत जरूरी है इस से खेत में करपतवार नहीं हो गई गी पेंडा में ली 33% इशी का उप्योग खेत में खरपतवार की रोक थाम के लिए क्या जाता है ये सप्रियाब विजाई के तून्त बात कर दे सप्रे करते समय खेत में नमे की मातरा होना बहुत जुरूरी है विजाई के 30 दिन बाद खेत के अच्छी तरिके से कस्ये की साजता से उसके निराई वा गुडाई कर दे जिससे खरपतवारों का नियंतर और जाई और जमीन मिट्टे में पईयू का संचार हो सकी अब हम बात करते हैं सिचाईगी की सर्चो की खेत की कितनी सिचाईगी करना चीए यह मिट्टी बारिश मोसम पर निरबर करता है अगर खेत की जमीन दो मट्ट मिट्टी है तो दो सिचाईगी में पसल पक कर त्यार हो जाती है अगर खेत की जमीन बिलकुल ही रेतिली है तो ये 4-5 शिचाई की जूट पड़ती है शिचाई कप करने चीए बिजाई के 30-45 दिन के बाद जब पुद्दे में फूल या गंडल बनने लगे तब आप इसकी शिचाई कर दे शिचाई के समय पचास के जी यूरिया वह दस किलो शागिरका को अच्छी तरिक्के से मिला कर खेत में डाल कर इसकी सिचाई कर दे आप खाद सिचाई के बाद भी डाल सकते हो दूसरी सिचाई हमें 75-80 दिन के बाद ही करनी चीए उस समय पोदे पर फूल अना शुरू हो जाता है वह फुटाव भी शुरू हो जाता है सिचाई के समय आप 45 किलो यूरिया पर अंकट के साबसे ही डाले यूरिया डाल कर आप इसकी सिचाई कर दे किसान भायो इस में खेत में क्योडों का अटैक शुरू हो जाता है अगर आप क्योडों का अटैक दिखाए दे तो इम्डिकलोराइड 17.8% असल का सप्रे कर सकते हो एक एमल पर लेटर डाल कर आप इसका सप्रे करते हैं तीसरी सिचाई आप पिचानमा से 100 दिन के बाद करने चाहिए अगर जमीन रेतली है तो आप 100-110 दिन के बाद 34 सिचाई भी शुरू कर सकते हैं अब हम बात करते हैं सरसों के खेति में कौन-कौन से रोग लगते हैं तो इसमें चेपा एपिड वह मोईला परमुक रोग है इस तरह के रोग इसमें सबसे ज़्यादा लगते हैं कीट वह रोग परबंदन के लिए हमें सास्वस्त यह परमानित विज्जों का यूप्यों करें फसल चक्कर अपपनाई गड़ियों में 102 बार गहरी जूताई अवस्या करें अगर आपको सरसों के खेत में किट्टो का टैक दिखाई दे तो आप थायों मत्यक्स 25% डबलो जी का भी चटकाव कर सकते हूँ 8-10 ग्राम तक 15 लिटर टंकी में डाल कर इसका सपरे कर दे सरसों के फसल में फंगस का अटैक सबसे ज़्यादा देखने को मिलता है इसमें अल्टरनिया, डाउन मिल ड्यू, सपेद रोली, अधी रोग पुनमूख है जो की सरसों के खेती में देखने को मिलता है अगर आपको इस रोग से बचना है तो आपको प्रोपी निब 70% WP फोर्म में जो आता है उसको लेना है तीन ग्राम पर लिटर के हिसाब से इसका खेत में सप्रे कर दे यदि आप ये सरसों की फसल में सप्रे करते हैं तो सरसों की फसल में फंगस जट से कतम हो जाता है वो फसल बिल्कुल सोस्त हो जाती है इस तरिके से आप गवाई से लेकर कटाई तक से भी करिये कर सकते हो कटाई का समय जिस समय सर्षो की फलिया पीली पढ़ने लगती है तो 90 से 95 परसंट फलिया पकर त्यार हो जाती है तो आप इसमय सर्षों की फसल के कटाई शुरू कर सकते हैं 5 से 10 दिन बाद आप इसकी कटाई शुरू करते हैं फिर आप सर्षों का फंडाण कर दे अगर आपको यह वीडियो पसंद आए इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा लाइक शेर कमेट को एंडियन टेक्निकल फार्